हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। लेकिन जो भी साथी चैनल पर नए हैं पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप सभी लोगों को सारी अपडेट जो है इसी प्रकार से आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलेगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप सभी लोग को बता दें कि अगर आप लोग एसएससी सीजीएल टायर 2 और rrb group d की परीक्षा की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी लोगों के लिए oliveboard की तरफ से बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट लाया गया है, जो कि all India live mock test है। अगर आप इस मॉक टेस्ट को देते हैं तो आपको ये पता लगेगा कि ऑल इंडिया में आपकी रैंक कितनी है, आपका कौन सा सेक्शन कमजोर है, आपका कौन सा सेक्शन मजबूत है, सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो ये जो टेस्ट है वो 2 और 3 जुलाई को होगा, जिसमें 3 लाख से ज्यादा एस्पायरेंट जो है इस लाइव मॉक टेस्ट में भाग लेने वाले हैं। तो आप सभी लोग इस मॉक टेस्ट को जरूर लें। वहीं पर हम बात करते हैं सुमित कुमार, जो कि एसएससी सीजीएल 2019 में सेलेक्टेड हुए हैं असिस्टेंट इन एमईए में। इन्होंने भी जो है एसएससी सीजीएल का मॉक टेस्ट यहीं से लगाया है। अगर आपको इसका मॉक टेस्ट लेना है तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। बिल्कुल
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक को क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालकर रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा।
सबसे पहली जो अपडेट है वो b.ed entrance exam को लेकर के आज के न्यूज़पेपर में एक अपडेट आई है। तो भाई जितने भी b.ed entrance exam के जो भी साथी हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे जो भी अपडेट निकल कर आए रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली से वो सारी की सारी अपडेट आप लोगों को बता दिया जाएगा। जैसा कि आप सभी लोगों को ज्ञात है, आप लोगों का admit card भी जारी हो चुका है। आपका b.ed entrance exam का जो परीक्षा है वो छह जुलाई को जो है होने वाला है। बस उसमें कुछ ही दिनों बचे हैं। आप सभी लोगों को हम बता दें कि शाम को साढ़े सात बजे इस चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को प्रीवियस ईयर में आए हुए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनकी सीरीज चलाई जा रही है। तो सभी लोग साढ़े सात बजे जरूर जुड़ें। इस चैनल पर लाइव क्लास होती है, तो सभी लोग जितने भी लोग हैं अलार्म सेट कर लो, रिमाइंडर लगा लो, साढ़े सात बजे आप सभी लोगों को जो है वहां पर मिल जाना है, क्योंकि लास्ट समय है, दो तीन दिन और बचे हैं। इसमें जितने ज्यादा आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लोगे उतना ज्यादा ही बेनिफिट होगा आपके एग्जाम को लेकर के। तो चलिए क्या अपडेट निकल कर आया है यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर लिख कर आया है कि बीएड प्रवेश परीक्षा हर केंद्र पर तैनात होंगे रुहेलखंड विश्वविद्यालय के पर्यवेक्षक। रुहेलखंड विश्वविद्यालय की ओर से बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 6 जुलाई को कराई जाएगी। विश्वविद्यालय परीक्षा की तैयारी में जुटा है। हर परीक्षा केंद्र पर विश्वविद्यालय के पर्यवेक्षक तैनात रहेंगे। परीक्षा में 6.69 लाख विद्यार्थी शामिल होंगे। बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए प्रदेश के सभी विश्वविद्यालय के अधिकारियों को नोडल अधिकारी बनाया गया है। उनके नेतृत्व में टीमें परीक्षा संपन्न कराएंगी। विश्वविद्यालय की टीमें भी हर जिले के केंद्रों का भ्रमण करेंगी। विश्वविद्यालय की ओर से हर दिन नोडल अधिकारियों से संपर्क साधा जा रहा है। उनसे परीक्षा की तैयारियों से लेकर अन्य जानकारियां ली जा रही हैं। केंद्रों पर सीसीटीवी कैमरों की उपलब्धता और उनकी क्रियाशीलता परखी जा रही है। विश्वविद्यालय ने विद्यार्थियों के लिए सभी गाइडलाइन प्रवेश पत्र पर अंकित किया है। परीक्षा केंद्रों को क्या सावधानियां बरतनी है इसका बाबत अलग से निर्देश जो है जारी कर दिए गए हैं। तो जो है इसमें आप सभी लोग देख सकते हैं तकरीबन जो है छह लाख उनहत्तर हजार जो है लोगों ने यहाँ पर फॉर्म डाला है। तो बहुत सारी संख्या में यहाँ पर जो है छात्र जाएंगे। ये भी उम्मीद है कि इसका पेपर भी साढ़े पांच लाख के आसपास छात्र देंगे। कुछ लोग अगर छोड़ भी देंगे तब भी साढ़े पांच लाख जो है इसमें पेपर देंगे। और सीटें सिर्फ दो लाख दस हजार पंद्रह हजार है। तो कहीं ना कहीं दो तीन दिन बचा है, इसमें आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि अगर आप किसी से भी अगर दो नंबर भी बढ़ा देते हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपकी रैंक कम से कम पाँच हजार छह हजार रैंक आपकी ऊपर हो जानी है। तो ठीक है, तो ये चीजें आप यहाँ पर देख लीजिए। तो जितनी ज्यादा नंबर आप इन आने वाले दो तीन दिनों में बढ़ा सकते हैं उतना आप पढ़ लीजिए। प्रैक्टिस सेट आप शाम को साढ़े सात बजे मेरे साथ सॉल्व करिए, जहां पर आपको एक्सप्लेनेशन के साथ साथ बेहतरीन तरीके के क्वेश्चंस करवाए जा रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शाम को साढ़े सात बजे जुड़िए। चलिए वहीं आते हैं अपनी अगली अपडेट को लेकर के। तो आप सभी को पता है कि रेलवे ग्रुप डी का जो एग्जाम डेट है वो दो तीन दिन पहले घोषित कर दिया गया था, उसके लिए नोटिस जारी हुई थी, मैंने चैनल के माध्यम से आपको सूचित भी किया था। अब जो है उसको लेकर के एडमिट कार्ड के बारे में भी सूचना आ चुकी है। यहाँ पर लिखा है कि सत्रह अगस्त से अभ्यर्थी देंगे रेलवे की परीक्षा। रेलवे की ग्रुप डी भर्ती परीक्षा सत्रह अगस्त से शुरू हो रही है। यह परीक्षा कई चरणों में दो महीने तक चलेगी। यूपी के अलावा मध्य प्रदेश और उत्तराखंड में भी सेंटर बनाया गया है, इसके लिए सूचना जारी कर दी गई है। आठ अगस्त से अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र की जानकारी मिलने लगेगी। तेरह अगस्त से अभ्यर्थी जो है एडमिट कार्ड जो है यहाँ पर डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप सभी लोग भाई मेरे देख लीजिए, यहाँ पर यह बताया गया कि आठ अगस्त को आप ये जान पाएंगे कि आपका परीक्षा केंद्र कहाँ है, किस सिटी में है, ये चीज आपको पता लगेगी आठ तारीख को। वहीं तेरह तारीख से आप जो है अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। प्रथम चरण पास करने के बाद अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता होगी, मेडिकल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट की जांच होगी। साल्वर गैंग और नकल माफियाओं पर शिकंजा कसने के लिए रेलवे ने बायोमेट्रिक सिस्टम लगाया है और आरआरसी प्रयागराज की कुल सैंतीस सौ चालीस रिक्तियों के लिए लगभग साढ़े सात लाख परीक्षा देने वाले हैं। यानी कि आप समझ सकते हो कि सैंतीस सौ चालीस वैकेंसी सिर्फ और सिर्फ प्रयागराज जोन में है, जिसको लेकर के साढ़े सात लाख जो है अभ्यर्थी इसको परीक्षा देने वाले हैं। ठीक है, टोटल अगर हम बात करें तो एक लाख से ज्यादा पोस्ट है पूरे भारत भर में, जितने भी जोन है सब में मिलाकर एक लाख से ज्यादा पोस्ट है, तो वैकेंसी ज्यादा है। आप अच्छी पढ़ाई करिए, आपको बिल्कुल यहां पर सफलता मिलेगी। चलिए अगली अपडेट जो है वो tgt pgt को लेकर के है। कल शाम को इसको लेकर के नोटिस जारी कर दिया गया है, क्योंकि आज तीन जुलाई को इसकी अंतिम तारीख थी आवेदन करने की, लेकिन अब इस तिथि को बढ़ा दिया गया है। क्या है अपडेट देखते हैं। आज के न्यूज़पेपर में अपडेट निकल कर आई है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक tgt और प्रवक्ता pgt भर्ती परीक्षा दो हज़ार बाईस में आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ा दी है। अभ्यर्थी अब सोलह जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन सबमिट कर सकते हैं। इससे पहले ऑनलाइन आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि नौ जुलाई थी। प्रतियोगी छात्र आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाने की मांग को लेकर चयन बोर्ड अध्यक्ष से गुहार लगा रहे थे। आवेदन से पहले अभ्यर्थी विज्ञापन से संबंधित विस्तृत निर्देश का भलीभांति अध्ययन कर लें, उसके बाद आवेदन करें। अंतिम जो है तिथि सोलह जुलाई के बाद किसी तरह के आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। तो यहां पर बता दिया गया है कि अब सोलह जुलाई के बाद डेट नहीं बढ़ेगी, उसके पहले ही आप लोग जो है यहाँ पर चीजें भर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। चलिए वहीं अगली अपडेट अगर हम बात करें तो यूपीपीएससी से जो है एक अपडेट निकल कर आई है, इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पर ये लिखा है कि यूपीपीएससी ने हर दिन पैंतीस युवाओं को दी नौकरी, सौ दिनों के निर्धारित लक्ष्य के मुकाबले एक सौ दस दशमलव आठ फीसदी हुआ चयन। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने हर दिन पैंतीस युवाओं को नौकरियां दी हैं। आयोग ने सौ दिनों में भर्ती का जो लक्ष्य निर्धारित किया था उससे अधिक जो है अर्जित किया। आयोग के अध्यक्ष संजय श्रीनेत के अनुसार पिछले सौ दिनों के दौरान बाईस विभागों में लक्ष्य के मुकाबले एक सौ दस दशमलव आठ फीसदी नौकरियां दी गई हैं। आयोग ने तीस जून तक सौ दिनों का जो लक्ष्य निर्धारित किया था उसके तहत चौंतीस सौ बहत्तर अभ्यर्थियों को नौकरी दी गई है। इसके मुकाबले आयोग ने सौ दिनों में अड़तीस सौ सैंतालीस अभ्यर्थियों की चयन प्रक्रिया पूरी कर ली, जिनसे पैंतीस सौ बत्तीस अहर पात्र अभ्यर्थियों को नियुक्ति भी मिल गई है, यानी औसतन 35 जो है प्रतिदिन 35 युवाओं को नौकरियां दी गई हैं। वहीं 315 पद खाली रह गए हैं, जिनमें 100 पद कृषि विभाग में प्लांट पैथोलॉजी के हैं। आयोग ने माध्यमिक शिक्षा और प्राविधिक शिक्षा कृषि श्रम विभाग में चिकित्सा अधिकारी एलोपैथ आदि में पैंतीस सौ बत्तीस पदों पर चयन किया है। वहीं जून 2022 तक आयोग की ओर से 13 प्रकार के 1028 पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी किया जा चुका है। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने बताया था कि हम 100 दिन में जितना भी इन्होंने लक्ष्य रखा था उस लक्ष्य को इन्होंने पूरा किया। हालांकि उस लक्ष्य से एक सौ दस दशमलव आठ यानी कि पॉइंट आठ फीसदी जो है चयन हुआ है, यानी कि दस दशमलव आठ फीसदी जो है अधिक चयन यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर लिखा है कि 315 पद खाली रह गए हैं विभिन्न भर्तियों में योग्य अभ्यर्थी न मिलने की वजह से। और भी चीजें बताई गई हैं कि 6 माह में इकहत्तर फीसदी परीक्षाएं हो गई हैं पूरी, और 6 साल से लंबित 607 पदों पर जो है चयन का प्रमोशन भी हो चुका है। ये भी चार चीजें यहाँ पर बता दी गई हैं। तो इन 100 दिनों में ये बताया गया है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपना काम बखूबी किया है और उन्होंने जो भी लक्ष्य रखा था उससे ज्यादा का उन्होंने काम किया है। अगली अपडेट जो है वो एनवीएस को लेकर के, इसके बारे में मैंने कल भी सूचना आपको दी थी और आज के न्यूज़पेपर में भी इसको लेकर के अपडेट है। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि नवोदय विद्यालय में आप सभी लोगों को हम बता दें 1616 पदों पर भर्ती आई है। प्रिंसिपल के पद हैं, पोस्ट ग्रेजुएट के हैं, टीचर्स हैं, इन सभी की पद है। और अधिकतम आयु सीमा की बात करें तो 35 साल, 40 साल, 50 साल, यानी कि जिस हिसाब से आपकी कैटेगरी है उस हिसाब से आपको छूट मिलेगी एज में। यहाँ पर उम्मीदवारों के पास मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ मास्टर डिग्री, बीएड या समकक्ष शिक्षण डिग्री एवं अन्य निर्धारित पात्रताएं होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चयन का तरीका भी बताया गया है कि अभ्यर्थियों को कंप्यूटर आधारित टेस्ट और इंटरव्यू पर्सनल इंटरेक्शन में प्रदर्शन के आधार पर शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। परीक्षा में पदानुसार 150 अंक जो है वो निर्धारित किए गए हैं। परीक्षा में जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग आदि विषयों से प्रश्न पूछे जाएंगे। उम्मीदवारों को इंटरव्यू के समय सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी को प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। आवेदन की अंतिम तारीख जो है बाईस जुलाई है। तो अगर आप लोग यहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं तो आप जाकर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। इसका आवेदन जो है शुरू भी हो चुका है, तो आप सभी लोग जाएं और यहाँ पर इसका आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल के लिए इतनी सारी अपडेट थी, और भी अगर आपको देखना है तो देख लीजिए। ये तो फिलहाल tgt pgt की जो कल नोटिस जारी हुई थी शाम को, ये वो नोटिस है जिसमें ये बताया गया कि आप लोगों की जो परीक्षा सॉरी जो फॉर्म भरने की जो तिथि है उसको बढ़ा दिया गया है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए इतनी सारी अपडेट थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें, और चैनल पर अगर आप नए हैं तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको सारी अपडेट बिल्कुल सही तरीके से दी जाती है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।